जै स्रीराम प्रेमि भक्तो बस ये तीन काम करो शरीर खुद अपनी बीमारी ठीक करने लगेगा प्यारे भक्तो बहुत ही नया प्रसंग है और बहुत अच्छा भी है लेकिन ये तीन काम कौन से हैं जिनको करने से स्रीर खुद अपनी बीमारी को ठीक करेगा हाँ बिल्कुल है इस संसार में कुछ भी असंभव नहीं है सबसंभव है वह भी इनसान के लिए है बड़े ध्यान से सुनना पहला काम तो यह है कि आप नेगेटिव सोचते हैं नेगेटिव सोचना अगर आप बंद कर दें तो आपके अंदर बीमारी जल्दी से प्रिवेश होगी नहीं क्योंकि इसके लिए आप ऐसे समझें कि किसी को कैंसर हो गया लकवा मार गया या और कोई बीमारी हो गई तो जब हम उसको देखते हैं और सुनते हैं तो जातर लोगों के अंदर ऐसा आता है कि यह कई मुझे ना हो जाएं तो यह उसका असर देखाती है तो यह ध्यान रखें कि हम इस नेगटिविटी को बिलकुल भी अपने अंदर न जाने दे, अगर आए तो नहीं मुझे क्यों होगा, मुझे तो हो जी नहीं सकता मेरा तो संसकारी इससी का है, इसका नदर कोई इसका कि कोई कमी होगी, इसका कोई पाप उद्य हो गया होगा, मैंने तो कभी पाप किया ही नहीं, मैं तो पुन्यात्मा हूँ, यानि कि पोजिटिव्टी अगर उस समय जब नेगटिव्टी आए, तो उसको निकाल दें, और पोजिटिव्टी को ले आए, तो जुनुवी बात है, बीमारी आपके अंदर ही नहीं, और दूसरी बात यह है, कि आप हमेशान खुश रहना सुरूई करें, छोटी जी कोई परवार में बात होगी, समाज में बात होगी, यार दोस्तों में बात हुई, आफिस में बात हुई, कई बिजनिस बालों के बिजनिस में बात हुई, तो हम उस समय अपने मन को उस बात के साथ लगा लेते हैं और हमें बड़ी इस तरह की बात हमारे अंदर बैठ जाती है मन के अंदर ये तो गरत हुआ ये होना ही चीए था ये क्यों हो गया ये कैसे ठीक होगा तो प्यारे भक्तों ये नेगिटिवटी ही है ऐसा ना सोचे आपने किसी भी इस्थिती में सुख हो या दुख हो लाब हो या हानी हो हर इस्थिती में आपने खुश रहना है अगर आप खुश रहेंगे तो आपके अंदर जो सरीर को मन प्रदान करना चाहता है क्योंकि मन के लार सरीर मन के साथ सरीर चलता है इंद्रिया मन के साथ काम करती है और उनको बुद्धी निर्ड़ करके बताती है तो अगर आप नेगटिव थी नहीं रखेंगे नमबर दो आप हानी लाव में और खुशी गम में आप प्रसन चित रहेंगे तो आपके अंदर कोई भी विमारी आएगी नहीं और आएगी तो अपने आप मिलेगा आपकी बुद्धी क्योंकि आप खुश हैं दुखी होना चाहिए था लेकिन दुखी नहीं है फिर भी आप खुश हैं तो आपका मन उसको दूर करने के लिए कोई ने कोई रास्ता बताएगा और आपके अंदर बीमारी आएगी नहीं और तीसरा और अ बीमारी ना आएं तो आप ज्यादा से ज्यादा फ्रूट खाएं और फ्रूट भी कौन से खाएं जिसके अंदर वैसे तो ज्यातर फ्रूटों में पानी की मात्रा ज्यादा होती ही है लेकिन आप ऐसे फ्रूट खाएं जिनमें पानी की मात्रा ज्यादा हो जैसे यह मौसम अंगूर खाईए यह मोसम चला है आप जो ना जो आज का जो फल होता है गर्मी के समय में चलता है तरबूजा खाईए खरबूजा खाईए ऐसे फ्रूट अगर खाएंगे तो आपका जो शरीर है वह बीमारियों से लड़ने की छमता रखेगा और मन आपका इस तरह करेगा त जब अगर कोई बीमारी आएगी तो आपका मन उसका साधन भी बता देगा क्योंकि ये तीनों चीजें इस तरह की हैं एक तो नेगिटिवती नहीं सोचना है पॉजिटिवती सोचना है खुसी रहना है और फ्रूट जादा से जादा आपने इस्तेयमाल करना है तो आपका सर सरीर अपनी बीमारी को बढ़ने ही नहीं देगा आपके सरीर में बीमारी बढ़ेगी नहीं और ये तीन काम अगर करेंगे तो आपका सरीर खुद बता देगा कि मुझे कोई बीमारी है ही नहीं और है तो बीमारी अपने ठीक होने लगेगी तो ये तीन काम करें और अपने जीवन में बीमारियों को मात ले और हमेशा स्वस्त रहे और आनंद में रहे अब हम अप्रिवाणि को विश्राम देते हैं जै स्रीराम